24 में 35 सिट दिजे, मैं बताता हूँ 25 की जरूरत नहीं पड़ेगी, 25 के पहले ही ममता दिदी की सरकार कडडड़ भूस हो जाए और मित्रों एक बार बंगाल में कमल खिलाईये, ना बम दमाके होंगे, ना न्राम नवमी पर हमले होंगे, ना अत्याचार होगा, ना गुश्पेट होगी, ना गव के तसकरी होगी बंगाल के अंदर, जिस प्रकार का ब्रस्टाचार चल रहा है, वो ब्रस्टाचार मिटाने का एक मात्र रास्ता भारतिये जनता पार्टी, माताओ भाईयों बेनों, अभी राम नवमी के जुलूसों पर, रिस्रा और हावडा में हमला हुआ, मैं पूछना चाहता हूँ बंगाल के अंदर, राम नवमी का जुलूस निकलना चाहिए या नहीं निकलना चाहिए, जोर से बोलिया निकलना चाहिए नहीं निकलना चाहिए अगर राम नौमी का जुलू सांती से बंगाल में नहीं निकलेगा तो कैसे चलेगा मगर तुरिनमुल कॉंग्रेस की तुरुष्टी करण की राधनिती के कारण ये हिम्मत बड़ी है मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ एक बार बंगाल लोगसबाद चुनाव में मोदी जी को पैती सिट दे यहां बाधपा सरकार बनाए किसी की भी मजाल नहीं है बंगाल में राम नौमी के जुलूस पर हमला करने की किसी की हिम्मत नहीं होगी मित्रो मित्रो दीदी के सासन में बंगाल बम दमाको का सेंटर बन चुका है अभी अभी एन आईये ने बीर भूम में असी हजार से ज़्यादा डिटोनेटर और 27,000 किलो एमोनियम नाइट्रेट जप्त किया अगर एन आईये ने नपकड़ा होता तो कितने लोगों की जान बम दमाको में जाती कोई नहीं गिन सकता मित्रो जिस बुईर भूम में आजादी के आंदोलन में बहुत बड़ा योगदान दिया उस बुईर भूम को आतांक का सेंटर बनाने का काम ममता बेनर जी की त्रिनुमुल कॉंग्रेस नहीं किया मोदी जी ने पूरे देश के अंदर जातीवाद और परिवारवाद को समाप्त कर दिया है ममता बेनर जी दीदी ये बंगाल की घरिब जनता के लिए काम नहीं करती उनका लक्स बंगाल की जनता का कल्यान नहीं है उनका एक मात्र लक्स अपने भतीजे को मुख्यमंत्री बनाना है बंगाल के घरिब की इनको चिंता नहीं है मोदी जी जो योदनाओं भेज रहा है वो योदनाओं को नीचे पहुंचाने नहीं देती है